नमस्कार दोस्तों, NDGOHIL यूट्यूब चैनल में आपका फिर से हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम Hindi_Vyakaran के अंतर्गत Sangya के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे, उसकी परिभाषा और प्रकारों की समझ भी प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं Sangya की परिभाषा। किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, जाति, समूह, भाव या स्थान के नाम को दर्शाने वाले शब्द को Sangya कहते हैं। अर्थात Sangya का अर्थ नाम होता है, क्योंकि Sangya किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, गुण, भाव या स्थान के नाम को दर्शाती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि Sangya मतलब नाम। तो आइए दोस्तों, अब इसके कुछ उदाहरण देखते हैं। सबसे पहले व्यक्ति का नाम, जैसे रमेश, अजय, विराट, नवदीप, राकेश, शंकर आदि जैसे व्यक्ति के नामों को लेकर हम उन्हें Sangya कह सकते हैं। उसके बाद वस्तु का नाम, जैसे कमल, डंडा, चारपाई, कंघा, मेज, चश्मा आदि जैसी वस्तुओं के नाम को भी हम Sangya कहते हैं। उसके बाद भाव का नाम, जैसे प्रेम, गुस्सा, आश्चर्य, दया, करुणा, क्रोध, मोटापा, खटास, धर्म, बचपन आदि जैसे शब्दों को हम Bhavvachak_Sangya अर्थात Sangya के रूप में ले सकते हैं। उसके बाद स्थान का नाम, तो उसमें किसी भी शहर का, गांव का, राज्य का या देश का नाम हो सकता है, जैसे आगरा, दिल्ली, जयपुर, गुजरात, भारत, सूरत, राजकोट आदि। उसके बाद है जाति का नाम, अर्थात ऐसे शब्द जो समग्र जाति को सूचित करते हैं, जिनसे समग्र जाति का बोध होता हो, जैसे कि आदमी, पुरुष, औरत, स्त्री, बालक, बालिका, नदी, पहाड़, देश, पशु, पक्षी आदि जैसे शब्द जो कि समग्र जाति को दर्शाते हैं, उन्हें भी हम Sangya कहते हैं।
उसके बाद है समूह दर्शक शब्द, जैसे कि समूह, झुंड, टोली, संघ, मंडल, गिरोह, गुच्छा या गुच्छ, गुट, सभा, सेना आदि जैसे शब्द जिनसे हमें किसी न किसी समूह का बोध होता हो, उन्हें भी हम संज्ञा के रूप में ले सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब देखते हैं संज्ञा के प्रकार। तो सबसे पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा प्रकार है जातिवाचक संज्ञा, तीसरा प्रकार है भाववाचक संज्ञा, चौथा है Dravyavachak_Sangya और पांचवा है Samuhvachak_Sangya। तो दोस्तों, आइए अब हम इन प्रकारों के बारे में विस्तृत जानकारी और समझ प्राप्त करें। तो उसमें सबसे पहले देखते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा की परिभाषा। जिन शब्दों के द्वारा किसी निश्चित या विशेष व्यक्ति, स्थल, वस्तु, नदी, पर्वत, पेड़ आदि के नाम का बोध होता हो, उन शब्दों को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहा जाता है। अर्थात जिन शब्दों से हमें किसी निश्चित व्यक्ति, मतलब किसी एक व्यक्ति, वस्तु, पेड़, पौधा, नदी, पर्वत या स्थल का बोध होता हो, उन सभी शब्दों को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर महेश, रमेश, गीता, सीता, रमीला, दिल्ली, भावनगर, गुजरात, भारत, मेज, कुर्सी, पंखा, गंगा, साबरमती, नर्मदा, हिमालय, गिरनार, नीम, पीपल, अशोक और सहीजन आदि जैसे शब्दों को हम व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में ले सकते हैं, क्योंकि ये सभी शब्द किसी न किसी व्यक्ति, स्थल, शहर, राज्य, देश, वस्तु, नदी, पर्वत या किसी पेड़ पौधों के नाम है। इसलिए इनसे हमें किसी निश्चित निश्चितता का बोध होता है, इसलिए हम इन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा के तौर पर ले सकते हैं। अब वाक्य के रूप में उदाहरणों को देखते हैं। तो उसमें सबसे पहला वाक्य है, रमेश कल आएगा। तो इस वाक्य में संज्ञा शब्द है, यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द है रमेश, जिससे हमें किसी निश्चित व्यक्ति का बोध होता है। दूसरा वाक्य है, महेश बहुत अच्छा लड़का है।
तो इस वाक्य में महेश शब्द जो है वह संज्ञा है, जो कि हमें किसी निश्चित व्यक्ति का बोध करा रहा है। दूसरा वाक्य है, कल मैं भावनगर गया था। तो इस वाक्य में भावनगर शब्द जो है वह व्यक्तिवाचक संज्ञा है, क्योंकि भावनगर शब्द किसी निश्चित शहर का नाम दर्शाता है। चौथा वाक्य है, यह कुर्सी वहाँ रख दो। तो इस वाक्य में कुर्सी शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है, जो कि किसी निश्चित वस्तु का बोध कराती है। और पांचवा वाक्य है, हिमालय हमारे देश की शान है। तो पांचवें वाक्य में हिमालय शब्द जो है वह व्यक्तिवाचक संज्ञा है, जिससे हमें किसी निश्चित पर्वत का बोध होता है। संज्ञा का अगला प्रकार है जातिवाचक संज्ञा। तो दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं उसकी परिभाषा। जिन शब्दों के द्वारा समग्र जाति को सूचित किया गया हो, उन शब्दों को जातिवाचक संज्ञा कहा जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि सबसे पहला हमने प्रकार जो देखा वह था व्यक्तिवाचक संज्ञा, जिसमें हमें किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु, स्थान का बोध कराया गया हो। लेकिन यहाँ पर जो जातिवाचक संज्ञा है उसके अंदर किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु या स्थान नहीं, बल्कि समग्र जाति को सूचित करने वाला शब्द जो होता है उसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर देखें तो स्त्री, पुरुष, आदमी, औरत, लड़का, लड़की, बालक, पेड़, नदी, पहाड़, प्राणी, पशु, शहर, गांव, देश आदि जैसे शब्दों को जो कि हमें किसी न किसी जाति का बोध कराते हैं, उन सभी शब्दों को हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे हमने देखा कि व्यक्तिवाचक संज्ञा में हमें किसी पुरुष का नाम जैसे महेश, रमेश या लड़के का नाम केतन या विराट जैसे शब्द दिए गए हो तो वे सभी शब्द किसी निश्चित व्यक्ति को सूचित करते हैं। उसी प्रकार स्त्री, पुरुष, आदमी, औरत, लड़का, लड़की, बालक जैसे शब्द हम सभी के लिए उपयोग में ले सकते हैं। जैसे कि जितनी भी निश्चित औरतें हैं या स्त्रियां हैं, उन सभी के लिए हम स्त्री शब्द का उपयोग कर सकते हैं। उसी प्रकार सभी शहरों के लिए हम शहर शब्द, देश के लिए देश शब्द और पेड़ पौधों के लिए पेड़ पौधा शब्द हम उपयोग में ले सकते हैं। तो ये सभी शब्द हमें किसी न किसी जाति का बोध कराते हैं, इसलिए इन सभी शब्दों को जातिवाचक संज्ञा कहा जाता है।
अब दोस्तों वाक्य के रूप में जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण देखते हैं। तो उसमें सबसे पहला वाक्य है, कौन शहर जा रहा है। तो इस वाक्य में शहर शब्द जो है वह जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि शहर शब्द सभी शहरों के लिए उपयोग में लिया जा सकता है। दूसरा वाक्य है, पक्षी पेड़ पर रहते हैं। तो इस वाक्य में पक्षी और पेड़ दोनों ही जातिवाचक संज्ञाएं हैं, क्योंकि पक्षी शब्द सभी पक्षियों के लिए या समग्र पक्षी जाति के लिए और पेड़ शब्द समग्र पेड़ जाति के लिए उपयोग में लिया जाता है। तीसरा वाक्य है, मानव सबसे बुद्धिमान होते हैं। तो इस वाक्य में मानव शब्द जातिवाचक संज्ञा है। चौथा वाक्य है, यह आदमी कौन है। तो इस वाक्य में आदमी शब्द जातिवाचक संज्ञा है। पांचवा वाक्य है, यह बहुत बड़ी नदी है। तो इस वाक्य में नदी शब्द जो है वह जातिवाचक संज्ञा है। तो दोस्तों अब हम भाववाचक संज्ञा के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं भाववाचक संज्ञा की परिभाषा। किसी भाव, गुण, शब्द या अवस्था का बोध करवाने वाले संज्ञा शब्दों को भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर देखें तो मिठास, खटास, धर्म, थकावट, जवानी, मोटापा, मित्रता, सुंदरता, बचपन, परायापन, अपनापन, बूढ़ापा, प्यास, भूख, मानवता, मुस्कुराहट, नीचता, क्रोध, चढ़ाई, ऊंचाई, चोरी, प्रेम, नफरत, ममता, दुख, सुख आदि शब्दों को हम भाववाचक संज्ञा के रूप में ले सकते हैं, क्योंकि ये सभी सब शब्द किसी न किसी भाव, गुण, दशा या अवस्था का बोध कराते हैं। तो दोस्तों अब वाक्य के रूप में उदाहरणों को समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला वाक्य है, सरिता की आवाज़ बहुत मिठास से भरी है। तो इस वाक्य में भाववाचक संज्ञा जो है वह मिठास शब्द है, क्योंकि मिठास शब्द आवाज़ की गुणवत्ता दर्शाता है। दूसरा वाक्य है, मेरा पूरा बचपन खेलने और कूदने में ही बीता है। तो इस वाक्य में बचपन शब्द जो है वह भाववाचक संज्ञा है, क्योंकि बचपन शब्द एक तो अवस्था का दर्शन कराते हैं या उसका बोध कराते हैं और दूसरा बच्चे होने का भाव दर्शाते हैं। तीसरा वाक्य है, आज के समय में हमारी दोस्ती मजबूत हो रही है। तो इस वाक्य में दोस्ती शब्द भाववाचक संज्ञा है।
चौथा वाक्य है, मैं तुम्हें बहुत प्रेम से रखूंगा। तो इस वाक्य में प्रेम शब्द भाववाचक संज्ञा का शब्द है। पांचवा वाक्य है, मैं बहुत गुस्से में हूँ। तो इस वाक्य में गुस्से या गुस्सा शब्द जो है वह भाववाचक संज्ञा है। संज्ञा का अगला प्रकार है द्रव्यवाचक संज्ञा। तो द्रव्यवाचक संज्ञा की परिभाषा है, जिन शब्दों के द्वारा किसी तरल, ठोस, अधातु, धातु, पदार्थ, द्रव्य आदि का बोध होता हो उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहा जाता है। द्रव्यवाचक संज्ञा अगणनीय होती है और इन्हें ढेर के रूप में तोली या मापी जाती है। तो दोस्तों, जो पदार्थ या चीज़ें द्रव्यवाचक संज्ञा में आती है वे गिनकर नहीं बल्कि ढेर के रूप में या तोलकर या मापकर ली जाती है या दी जाती है। तो उन सभी चीज़ों को हम द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत ले सकते हैं। जैसे कि उदाहरण के तौर पर पानी, घी, तेल, कोयला, चांदी, सोना, फल, सब्जी, हीरा, लोहा, चीनी, कपड़ा, दूध, गेहूं आदि जैसी चीज़ें जो कि तौल कर या माप कर ली जाती है उन सभी को द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत ले सकते हैं। अब वाक्यों के रूप में उदाहरणों को देखते हैं। तो उसमें सबसे पहला वाक्य है, मैं पानी पीने के लिए जा रहा हूँ। तो इस वाक्य में पानी शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा है क्योंकि पानी एक तरल पदार्थ है। दूसरा वाक्य है, सोने का रंग सुनहरा होता है। तो इस वाक्य में सोने या सोना शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा है क्योंकि सोना एक धातु का नाम है। तीसरा वाक्य है, लोहा बहुत महंगा हो रहा है। इस वाक्य में लोहा शब्द एक द्रव्यवाचक संज्ञा है क्योंकि लोहा एक धातु है। चौथा वाक्य है, आज मैंने दूध पिया है। इस वाक्य में दूध शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा है जो कि एक तरल पदार्थ है। पांचवा वाक्य है, अब की बार बाजरे की फसल अच्छी हुई है। तो इस वाक्य में बाजरा या बाजरे शब्द एक द्रव्यवाचक संज्ञा है क्योंकि इसे ढेर के रूप में तौलकर प्राप्त कर सकते हैं या बेच सकते हैं। अगला संज्ञा का प्रकार है समूहवाचक संज्ञा। तो सबसे पहले उसकी परिभाषा देखते हैं। जिन शब्दों से किसी वस्तु या व्यक्ति के समूह होने का बोध होता हो उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहा जाता है।
समूहवाचक संज्ञा को समुदायवाचक संज्ञा भी कहा जाता है। जैसे उदाहरण के तौर पर देखें तो इन शब्दों को हम समूहवाचक संज्ञा के रूप में ले सकते हैं। झुंड, परिवार, दल, सेना, कक्षा, मेला, भीड़, टुकड़ी, समूह, सभा, जखीरा, गुट, गिरोह, भीड़, दस्ता, दर्जन जैसे समूहवाचक शब्दों को हम समूहवाचक संज्ञा में ले सकते हैं, क्योंकि ये सभी शब्द एक या एक से एक से अधिक व्यक्ति या वस्तुओं के समूह को दर्शाने वाले शब्द है, इसलिए इन सभी शब्दों को हम समूहवाचक संज्ञा के रूप में ले सकते हैं। तो दोस्तों, अब वाक्य के रूप में उदाहरणों को देखते हैं। तो सबसे पहला वाक्य है, मैंने आज एक अंगूरों का गुच्छा खाया। तो इस वाक्य में गुच्छा शब्द है वह एक समूहवाचक संज्ञा है। दूसरा वाक्य है, भारतीय सेना बहुत ही साहसी सेना है। तो इस वाक्य में सेना शब्द जो है वह समूहवाचक संज्ञा है। तीसरा वाक्य है, मेरे परिवार में पांच सदस्य हैं। इस वाक्य में परिवार शब्द एक समूहवाचक संज्ञा है। चौथा वाक्य है, जंगल में हिरणों का झुंड रहता है। तो इस वाक्य में झुंड शब्द एक समूहवाचक संज्ञा है। पांचवा वाक्य है, भारतीय टीम ने वर्ल्ड कप जीता है। तो इस वाक्य में टीम शब्द एक समूहवाचक संज्ञा है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि गुच्छा, सेना, परिवार, झुंड और टीम ये सभी समूहवाचक संज्ञा हैं, क्योंकि ये सभी शब्द किसी न किसी समूह को दर्शाते हैं, न कि किसी एक व्यक्ति या वस्तु को। तो इसी प्रकार और भी जो समूहवाचक शब्द है उन्हें हम समूहवाचक संज्ञा कह सकते हैं।